बदवार को आंगनवाडी कारेकरताओं के धर्ना अस्थाल पर पहुंचे पूर्व जनपत पंच्वायत अध्यक्ष ने आश्राशन दिया सिल्वानी में लंबित मांगों के निराकरण की मांग को लेकर लगातार प्रशाशन का ध्यान मांग पत्र के माध्यम से आकाशृत कराने के बाद भी निराकरण नहीं होने से परिशाण आँगनवाडी कारेकरता और हमारी CDPO महोजया और फिर भारी मेडम यहां पर उपर से थोई क्या स्वासन दिया है उन्होंने हमको आजवासन दिया है आप लोग की मांगे हम उपर तक पहुंचा रहे हैं आप लोग यहां से उठ जाईए धरनस्तर से लेकिन हम लोगों को आजवासन नहीं चाहिए हम लोगों को लिखित रूप में आदेश चाहिए कि हमारी जो मांगे हैं वो पूरी हो रहेंगे या नहीं हो रहेंगे अगर हमारी मांगे आदेश लिखित रूप में पूरी नहीं होंगी जब तक हम यहां अनिस्चित कालिन हरसाल पर बेठे रहेंगे। बोलग यहीं होली ब, यहीं रंपरosing हमीज मनाईगे और यहीं पे भाईतोज मनाईगे। हम लोग यहां धे उठेंगे। 3 भी अंगरबाली कारिकता नहीं बेटी हैं। चार पिलाग की बेटी हैं, अलग-अलग संग्ठन हैं इन लोगों के, तो एक संग्ठन बैठा है, और कौन्चा तू संग्ठन है वो लोग नहीं है हरतालों है, ठीक बाईज़ा, अज आप आप आए क्या चर्चा होई भी? संग्र. अबすनों डाएक अपनी बेहने इसनी गर्मी में अलगे, अलग देहन। जो भी आपने जायř मंगे हम आप साथ रहेंगे और अपूरी करवाएगे। मगर बहनों की समझ में नहीं आई तो और क्या कर सकते हैं तो समझाय से दे सकते हैं जो हम ने बहुत समझाया HDM मेंडम भी आ गई इसी तेहिलाब साथ भी आए थे सभी लोगों ने और मेलावाल वुकास अदिकारी भी थी मगर बहने मानने को तैयार नहीं है जिब तक हमें लिखे त्वास्वास से नहीं मिलेगा हम नहीं उठेंगे तो और कंपने ज्यादा क्या क्या सकते हैं इन लोगों से यह मामला खाली सिल्वानी